हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका DMarketing Wall में। मेरा नाम है अभिषेक। दोस्तों आज की वीडियो का टॉपिक है how to get traffic on a new blog. तो दोस्तों आज की वीडियो में बताऊंगा कि अगर आपका एक नया ब्लॉग है तो उस पर आप traffic कैसे लेकर आ सकते हो। गाइस बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक रहने वाला है, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देख लेना। और साथ में इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक डिस्काउंट लिंक भी दूंगा वेब होस्टिंग का, जिस पर अभी चल रहा है टोटल 80% का डिस्काउंट। और साथ में आप जब भी रिन्यू कराओगे आपको डबल प्राइस नहीं देना पड़ेगा, जिस प्राइस में आप आज खरीदोगे उसी प्राइस में आपका रिन्यूअल भी हो जाएगा। ठीक है गाइस, तो इस वीडियो स्टार्ट करें जल्दी का चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस, क्योंकि इसी से हमारे आगे आने वाले वीडियोस के भी नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। ओके गाइस, तो ये एक बहुत बड़ा टास्क है कि आप कैसे अपने न्यू ब्लॉग पर traffic लेकर आओगे, क्योंकि देखो सीधी सी बात है, अगर आप एक नया ब्लॉग बनाओगे तो गूगल को तो पता होता नहीं है, ना ही बिंग को पता होता है, ना ही किसी को पता होता है कि आपने एक नया ब्लॉग बनाया। आपके अलावा किसी को पता नहीं रहेगा। हाँ, आप डेफिनेटली आप अपने रिलेटिव्स को, अपने फ्रेंड्स को, अपने पेरेंट्स को बता सकते हो कि आपने एक नया ब्लॉग बनाया, बाकी आप कितने लोगों को बता दोगे, ठीक है। तो इसीलिए ये बहुत डिफिकल्ट टास्क है कि एक नए ब्लॉग पर traffic लेकर आना, या फिर हम इसको ऐसा सोचते हैं कि एक डिफिकल्ट तरीका, डिफिकल्ट मतलब ऑप्शन है कि मतलब हम एक नए ब्लॉग जिसको कोई नहीं जानता उस पर traffic लाएंगे कैसे, एक बंदे को भी कैसे लाएंगे उस पर, ठीक है। ये सोच के हम परेशान होते हैं और हम इसको बहुत डिफिकल्ट समझ लेते हैं। तो अब इसको मैं थोड़ा सा ओपन करूंगा कि ये चीज जो है ये कैसे किया जाता है। और गाइज बहुत ईजी है, ठीक है, ये चीज जो है बहुत ईजी है, मैं आपको बताऊंगा। क्योंकि देखो एक ऐसा ब्लॉग जिस पर एक भी traffic नहीं है उस पर traffic इंक्रीज करना बहुत आसान है, और एक ऐसा ब्लॉग जिस पर हजार में, हजारों में traffic आ रहा है, आप चाहते हो कि उसमें लाखों में traffic आ जाए, तो वो मुश्किल है। उल्टा ये करना मुश्किल है हमारे लिए। लेकिन एक नया ब्लॉग जिस पर एक भी व्यू नहीं आ रहा है उस पर 10, 20, 30, 40, 50, 100 व्यू हर रोज के लेकर आना कोई बहुत बड़ा टास्क नहीं है, ठीक है। कैसे करते हैं अब हम डिस्कस करेंगे। देखो अभी मान के चलते हैं कि आपका एक न्यूज़ ब्लॉग है, ठीक है। न्यूज़ ब्लॉग के केस में टोटली बहुत इजी रहता है traffic लाना, और बाकी जो ब्लॉग्स होते हैं उनके केस में थोड़ा सा डिफिकल्ट रहता है, लेकिन अगर आप प्रॉपरली काम करोगे तो उस पर भी traffic आएगा। न्यूज़ ब्लॉग के केस में क्या करते हैं मैं आपको बताता हूँ। देखो अभी क्या होता है कि हम न्यूज़ ब्लॉग के केस में अलग-अलग तरह के आर्टिकल्स लिखते हैं। अब न्यूज़ ब्लॉग हमेशा लेटेस्ट रहते हैं, ये चीज़ तो आपको पता ही है कि न्यूज़ आज का न्यूज़ कल का वेस्ट होता है, ठीक है। तो आप आज का अगर न्यूज़ कभी लिखते हो अपने ब्लॉग पे, तो इस केस में भी आपके ब्लॉग पे तो traffic नहीं आएगा, ये बात तो कंफर्म है, क्योंकि बड़े ब्लॉग्स बहुत सारे हैं जो सेम न्यूज़ को लिख रहे होंगे, ठीक है। यही हमारे सामने सबसे बड़ी डिफिकल्टी होती है कि यार बड़े ब्लॉग्स बहुत है जो सेम आर्टिकल को लिख रहे होंगे, हाँ बस मतलब टाइटल सेम ही होगा ऑलमोस्ट, बाकी आर्टिकल लिखने का सबका अपना अपना तरीका होता है। लेकिन अब आपका न्यूज़ कोई क्यों पढ़े जब बड़े आर्टिकल्स, बड़े लोगों के आर्टिकल्स ऑलरेडी टॉप पे रैंक हो रहे हैं गूगल के। तो गाइज इसका एक बहुत ही ईजी तरीका ये है कि जो भी नया अपडेट आता है न्यूज़ पे, तो उस चीज पर आप जो है फेसबुक ग्रुप्स को ज्वाइन कर सकते हो। और फेसबुक ग्रुप्स ट्रैफिक लाने के लिए सबसे सही तरीका है। फेसबुक ग्रुप में क्या करना है, आपको सिर्फ एक इमेज उठाना है, ठीक है। इमेज उठा के उस पर कोई एक ऐसी लाइन लिख दो कि मतलब इस खिलाड़ी ने कल वो कर दिखाया जो किसी ने नहीं सोचा था, ठीक है। अब वहां पर अपने आर्टिकल का लिंक दे दो, जहां पर एक बंदा होगा, मान लो यशस्वी जायसवाल है जिसने पिछले मैच में अभी 179 रन कुछ बनाए, ठीक है। अब इस पर एक आर्टिकल लिख दो और आप वहां पे यशस्वी जायसवाल का फोटो लगाओ नहीं लगाओ, इस भारतीय खिलाड़ी ने एक ऐसा कारनामा करके दिखाया जो आज तक किसी ने नहीं किया। लोग ये जानने के लिए उस लिंक पे जरूर क्लिक करेंगे कि ऐसा कौन सा भारतीय खिलाड़ी है और उसने क्या कारनामा करके दिखाया, ठीक है। तो इसलिए ये जो तरीका होता है ना आर्टिकल्स पर ट्रैफिक ले जाने का फेसबुक ग्रुप के थ्रू, ये बहुत ही इजी तरीका है। और अगर आप यही चीज अप्लाई करोगे अपने फेसबुक पेज पे तो आपका फेसबुक पेज भी ग्रो होगा और आपका जो ब्लॉग है वो भी डेफिनेटली ग्रो होगा, ठीक है। अब ये तो रही बात क्रिकेट की, आप ये चीज हर जगह अप्लाई कर सकते हो। अगर आप बॉलीवुड इंडस्ट्री को लेकर अगर आप कोई आर्टिकल्स वगैरह लिखते हो, या फिर आप मान लो कि कोई करंट अफेयर्स को लेकर लिखते हो, गवर्नमेंट एग्जाम्स के थ्रू लिखते हो, या फिर कोई नॉर्मल जो न्यूज़ एक्सीडेंट्स वगैरह होते हैं, जो भी मतलब जिस तरीके के भी आप न्यूज़ छापते हो अपने ब्लॉग पे, आप उस आर्टिकल को लिखो और उसको थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बनाने के लिए एक इमेज लो और उस इमेज लेकर उसके ऊपर, जैसे मैंने अभी बताया, क्यूरियोसिटी क्रिएट करने वाले एक लाइन लिख दो, बस लोग उस पर क्लिक करेंगे, आपके आर्टिकल पर ट्रैफिक आएगा। और ऐसा भी नहीं कि कोई एक या दो ट्रैफिक आएगा, अच्छे खासे ट्रैफिक आएगा वहां पे, ठीक है। तो ये तो आप कर सकते हो न्यूज ब्लॉग के केस में। अब अगर हम बात कर ले इंफॉर्मेशन ब्लॉग, जैसे कि एजुकेशनल ब्लॉग हो गया, हेल्थ रिलेटेड ब्लॉग्स हो गया, ठीक है, तो यहां पर भी आप चीज कर सकते हो। देखो हेल्थ क्या होता है, हेल्थ रिलेटेड अगर आप ब्लॉग लिखते हो तो यहां पे हेल्थ एक ऐसी चीज है जो इंसान को हमेशा डरा के रखती है, है ना। कोई भी बीमारी जब होती है, किसी को भी, किसी भी तरह की बीमारी हो, वो हमेशा क्या इंसान को डरा के रखती है। और ये जो डर है इसका आप फायदा उठा सकते हो। हालांकि कोई अच्छी बात नहीं है, लेकिन यार देखो सब कर रहे हैं, है ना, सब कर रहे हैं। आ, देखा जाए तो अनएथिकल है लेकिन लीगल है। <laughs> तो अगर इस तरीके से हम इस चीज को सोचें तो आप जो है वो डर आप पैदा कर सकते हो अपने आर्टिकल्स के अंदर। तो आप जैसा जो नॉर्मल जो प्रॉपर इंफॉर्मेशन है वही दो, वहां पर लोगों को डराना नहीं है। आपको अपना फेसबुक पेज, फिर से फेसबुक पेज भी आप ये चीज अप्लाई कर सकते हो। वहां पर आप क्या कर सकते हो कि थोड़ा सा क्यूरियोसिटी पैदा करो, ठीक है, एक एकदम से ज्यादा नहीं डराना है, थोड़ा सा क्यूरियोसिटी पैदा करो ताकि कम से कम वो लोग उस लिंक पे क्लिक कर लें, ठीक है, और आपके आर्टिकल पे आ जाए। फिर आपका आर्टिकल पढ़ के डरे हुए लोग अब खुश होके जाएंगे, क्योंकि उन्हें उसका सोल्यूशन दे दिया आपने कि अगर आपको ये प्रॉब्लम हो रही है, अगर आपके पिंपल्स हो रहे हैं तो और बहुत ज़्यादा हो रहे हैं तो किस वजह से हो रहे हैं, इसका सोल्यूशन क्या है, कौन से डॉक्टर से मिलना चाहिए, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आप बता सकते हो। आपके एरिया में सबसे अच्छे डॉक्टर कौन कौन से, ये सजेस्ट कर सकते हो, ताकि लोगों की प्रॉब्लम वहां से सॉल्व हो जाती है। लोगों को क्या चाहिए होता है, उनके पिंपल आ रहे हैं, सबसे पहले उन्हें जानना होता है कि क्यों आ रहे हैं। क्या पता वो लोग कुछ ऐसी गलत काम कर रहे होंगे जिसकी वजह से पिंपल आ रहा होगा, ठीक है, कोई ऐसी चीज़ खा लेते होंगे जो बहुत ज़्यादा गर्मी पैदा करती होगी बॉडी में, जिसकी वजह से पिंपल आ रहा होगा, तो वो लोग उसे खाना छोड़ देंगे। इनकेस अगर ऐसा कुछ नहीं करते हैं तो आप बता सकते हैं कि कौन से डॉक्टर से मिलना चाहिए, जो कि डर्मेटोलॉजिस्ट से आपको मिलना चाहिए। तो ये आपने बता दिया। अब लोगों को शायद ये भी नहीं पता होगा कि उनके एरिया में सबसे अच्छे डर्मेटोलॉजिस्ट कौन है, तो आप ये भी बता सकते हो उनको, ठीक है। और अगर इससे अलावा अगर कोई ऑनलाइन डर्मेटोलॉजिस्ट है जो कि ऑनलाइन यूट्यूब पे वीडियोस वगैरह बनाता है, उनके यूट्यूब का लिंक भी दे सकते हो आप उनको। तो इन सब चीजों से आपका आर्टिकल उनकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहा है, तो जो लोग डर के आए थे उनको सोल्यूशन मिल गया आपके आर्टिकल से, तो वो लोग आपके आर्टिकल को कहीं ना कहीं बुक मार्क्स वगैरह में सेव करके रखेंगे। तो इससे जब आप अगला आर्टिकल डालोगे उस पर वो भी कर सकते हो, या फिर आप न्यूज़ लेटर साइन अप करा सकते हो, जब भी आप कोई भी पोस्ट डालोगे तो उनके पास नोटिफिकेशन चला जाएगा। तो आप ये भी चीज कर सकते हो। अब गाइज यहां पर एक और तरीका, हेल्थ ब्लॉग के केस में आपके पास एक और ऑप्शन रहता है, वो है कोरा। गाइस कोरा एक ऐसा मीडियम है ना जिसके थ्रू आप आराम से traffic लेकर जा सकते हो अपने आर्टिकल्स पर, अपने यूट्यूब वीडियोस पर, क्योंकि कोरा में क्या है ना, ऐसे छठे हुए लोग आते हैं, मतलब जो एक पर्टिकुलर क्वेश्चन लेकर आते हैं, ठीक है। तो उस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आप वहां पर आंसर लिखो और उसके बाद उसको इलेबोरेट करके अपने आर्टिकल में लिखो, ठीक है। मतलब अगर पिंपल होते हैं तो क्या करना चाहिए, ओके, मान लो कि ये एक क्वेश्चन है कोरा में, आप बताओ पिंपल होते हैं तो आपको घरेलू जो भी उसके उपचार है वो क्या होंगे वो आप बता सकते हो, वहां पे होम रेमेडीज वगैरह आप वहां पे लिख सकते हो। और उसके बाद आप एक लिंक दे दो अपने ब्लॉग का, ठीक है। आंसर लिखना पड़ेगा आपको, ऐसा नहीं कि आपने डायरेक्ट वहां पे लिंक दे दिया, ऐसा करोगे तो कोरा आपके आंसर को डिलीट कर देगा। आपको सिंपली क्या करना है, वहां पर एक आंसर लिखना है, एक सेटिस्फाइंग आंसर होना चाहिए और उसके बाद आप लिंक दे सकते हो। अगर आप लिंक देते हो तो लोग सोचेंगे अच्छा ये तो पढ़ लिया होम रेमेडीज, इसके अलावा और जो भी ऑप्शन है इस आर्टिकल पर जाके पढ़ लेते हैं, ठीक है। तो वो आपके आर्टिकल पर जरूर विजिट करेंगे। और कोरा में लाखों क्वेश्चन है, आपके एक आर्टिकल को प्रमोट करने कर, के लिए कोरा में आपको लाखों क्वेश्चन मिल जाएंगे, ठीक है। ये कोरा की सबसे अच्छी बात है, सब जनों के माइंड में अलग-अलग क्वेश्चंस आते हैं। कोई पिंपल्स के लिए होम रेमेडी ढूंढता है, कोई पिंपल्स के लिए इलाज ढूंढता है, कोई पिंपल्स के लिए डॉक्टर ढूंढता है, कोई पिंपल के लिए अपने एरिया में डॉक्टर ढूंढता है, कोई पिंपल के लिए चीप डॉक्टर्स ढूंढते हैं, ठीक है, चीप जो है ना इलाज इलाज वगैरह ढूंढते हैं, कोई मेडिसिन डायरेक्टली ढूंढ लेता है, किसी को डॉक्टर के पास जाना ही नहीं होता, डायरेक्ट मेडिसिन चाहिए होता है, कोई ट्रेटिनोइन क्रीम के बारे में जानना चाहता है जो कि फेस को ग्लो करने में हेल्प करता है। तो इस तरीके के बहुत सारी चीजें, इन सभी पर आप अपने एक ही आर्टिकल को प्रमोट कर सकते हो। तो जो भी लोग इनमें से कोई भी क्वेश्चन के लिए आएंगे उन वो सब आपके आर्टिकल पर आके लैंड हो जाएंगे, ठीक है। तो ये आप हेल्थ रिलेटेड ब्लॉग में कर सकते हो। अब अगर बात करें एजुकेशनल ब्लॉग के बारे में, चाहे आप डिजिटल मार्केटिंग की बात कर लो, फोटोशॉप की बात कर लेते हैं, वर्डप्रेस की बात कर लेते हैं, वेब होस्टिंग की बात कर लेते हैं, या फिर कीवर्ड रिसर्च, बहुत सारे टॉपिक्स हैं, ठीक है।
कोई भी टॉपिक पर अगर आपका ब्लॉग है तो, या फिर क्रिप्टो करेंसी को मान लो, मतलब इतने सारे नीश है ना, मैं सबका तो नाम ले नहीं सकता, लेकिन इन सबसे रिलेटेड क्वेश्चंस आपको कोरा में जरूर मिल जाएंगे। तो आप कोरा के थ्रू इन सब पर traffic भेज सकते हो। लेकिन ये जो एजुकेशनल ब्लॉग है ना, इस पर आप फेसबुक ग्रुप के थ्रू traffic नहीं भेज पाओगे, क्योंकि लोग तभी कोई चीज सीखते हैं जब उनको जरूरत पड़ती है, है ना। और जरूरतमंद लोग कहां आते हैं? कोरा पे आते हैं, फेसबुक ग्रुप पर नहीं आते हैं। फेसबुक ग्रुप पे आप लोगों को डरा सकते हो, लेकिन आप लोगों को जरूरत महसूस नहीं करा सकते, है ना। आप अगर वहां पर कोई ऐसा चीज अगर प्रमोट करोगे कि ये वर्डप्रेस सीख लो आपका करियर बन जाएगा, कोई नहीं बनाना चाहता अपना करियर। और जो कोई भी अपना करियर बनाना चाह रहा होता ना, वो फेसबुक ग्रुप पे नहीं बैठा होता, वो करियर बनाने पे डायरेक्टली फोकस कर रहा होता। तो फेसबुक ग्रुप पे वो लोग बैठते हैं जिनके पास कोई ज्यादा काम नहीं होता है। तो जो लोग के पास ज्यादा काम नहीं होता है ना, उनको हम डरा सकते हैं और उनका ध्यान कहीं और खींच सकते हैं, क्योंकि वो लोग फोकस्ड लोग नहीं होते हैं, ठीक है। अगर आप वहां पर लिख दोगे कि अगर आपके चेहरे पे खुजली आ रही है तो आपको ये प्रॉब्लम हो सकती है, वो लोग फोकस्ड लोग नहीं है, वो फेसबुक ग्रुप पे क्यों आए उन्हें खुद को नहीं पता होता है, वो लोग उस पर क्लिक करेंगे और उस आर्टिकल को पढ़ने जाएंगे, ठीक है। तो अगर उनको खुजली हो रही होगी तो, तो ये सब चीजें जो होती है ना, ये सब मार्केटर्स समझते हैं और बहुत अच्छी तरीके से समझते हैं, इसीलिए वो लोग फेसबुक ग्रुप पे इन सब चीजों को प्रमोट करते हैं। आप अक्सर ये चीजें देखते होंगे, है ना, यूट्यूब पे अलग, यूट्यूब पे देखते होंगे या फेसबुक पे देखते होंगे, लोगों को डराया जाता है। हेल्थ ब्लॉग में क्या होता है, लोगों को डराया जाता है, ठीक है। तो इस तरीके के अगर आप ब्लॉग्स लिखते हो तो आप जो है इस तरीके से उस पर traffic लेके जा सकते हो। अब इनमें से किसी चीज के अलावा अगर आप किसी अलग टाइप का ब्लॉग लिखते हो तो आप मुझे बता सकते हो कमेंट में, मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे उन ब्लॉग्स को प्रमोट कर सकते हो और उस नए ब्लॉग पे आप traffic कैसे लेकर जा सकते हो। ठीक है गाइस, तो उम्मीद है कि आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। वेब होस्टिंग का Discount Link आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, जिसको जाकर परचेस करने से आपको मिलेगा टोटल 80% का डिस्काउंट और रिन्यूअल प्राइस आपकी सेम रहेगी, आपको डबल नहीं देना पड़ेगा। तो गाइस आज ही अपनी वेब होस्टिंग लो, आज ही अपना ब्लॉग स्टार्ट करो, क्योंकि आप जितना जल्दी स्टार्ट करोगे कंपटीशन उतना ही कम रहेगा। ठीक है गाइस, तो उम्मीद है कि सब कुछ क्लियर हो गया। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक जरूर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना, क्योंकि इसी से आपको हमारे आगे आने वाले वीडियोस के भी नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। तो दोस्तों आज वीडियो में सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वाला वीडियो अच्छा लगा होगा। अब यहाँ पर दो और वीडियोस है, ये दोनों वीडियोस भी ब्लॉग से रिलेटेड ही है, तो आपको इन दोनों को भी जरूर देख लेना चाहिए, क्योंकि इससे आपके ब्लॉगिंग से रिलेटेड जो कॉन्सेप्ट है वो और ज्यादा क्लियर हो जाएंगे। अगर आपको ये वाला वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें, क्योंकि इसी से हमारे आगे आने वाले वीडियोस के भी नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। तो दोस्तों आज वीडियो सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।